नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है investment with CA Amanpreet Singh. तो दोस्तों, ghanshyam सर के बाद अगर कोई bank nifty का सबसे ज़्यादा जिसको नॉलेज है तो मेरे ख्याल से वो मैं हूँ। bank nifty के अंदर मेरा काफ़ी टाइम का एक्सपीरियंस है और मैं डेली आपके लिए bank nifty के ऊपर अपना व्यू लेके आता हूँ। nifty के ऊपर मैं अपना व्यू नहीं देता हूँ, सिर्फ bank nifty के ऊपर मैं अपना व्यू शेयर करता हूँ। आपने मेरी कल की वीडियो भी देखी होगी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि मार्केट एक रेंज के अंदर फंसा हुआ है और जब तक इस रेंज को ब्रेक नहीं करता है तब तक इसमें कोई भी बाय का ट्रेड नहीं बनेगा। तो आज जो देखा आपने कि मार्केट के अंदर एक शॉर्ट कवरिंग आई और एक अच्छा ट्रेड मिला बाय साइड का। डिस्कस करते हैं पहले आज क्या हुआ। तो आज आप देख सकते हो मार्केट जो है, आज जो खुला था मार्केट सुबह जी, तो आज 29 तारीख को सुबह मार्केट यहाँ पे खुला। तो जो इसका लो था वो था लगभग 39,627 के आसपास का लो था और यहाँ से फिर मार्केट ने एक रेंज बनाई और उसके बाद में शाम को ऊपर निकला और 40,031 के ऊपर क्लोजिंग दी। तो इससे पहले मैंने पहले ही बताया था कि जो मार्केट अटक रहा है, आप देख सकते हो मार्केट इस लेवल के आसपास आके अटक रहा था। यहाँ पे <clears throat> ये लेवल था यहाँ पे कि ऊपर में अटक रहा था और नीचे में मार्केट इस लेवल पे। तो ये एक रेंज बनी हुई थी इसकी मार्केट की। मार्केट इस रेंज के अंदर काफी टाइम से फंसा हुआ था। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार देखोगे तो आप इसी रेंज में ही दो तीन दिन से 27, 24 तारीख के बाद में 29 तारीख हो गई थी, 5 दिन से मार्केट इसी रेंज के अंदर ट्रेड हो रहा था। और मैंने बताया था जिस भी साइड को ये रेंज टूटेगी उस साइड में ट्रेड मिलेगा। तो आज मार्केट ने इसको ऊपर की तरफ को ब्रेक किया और आप देख सकते हो ये 39,700 ब्रेक होने के बाद 40,100 तक मार्केट गया, चालीस हजार सॉरी चालीस हजार सत्ताईस तक। तो आज जो है ऊपर की तरफ को मार्केट ने ट्रेड दिया। अब आगे मार्केट की क्या रणनीति रहेगी उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। और हमें अब कल की तो मार्केट, कल तो मार्केट बंद है, अब परसों में क्या स्ट्रेटजी रह सकती है मार्केट के ऊपर, उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो पहले हम इसको वन डे के चार्ट पे देखते हैं जी। <clears throat> ये आप देख सकते हो ओवरऑल जो ट्रेंड है मार्केट का वो वीक है, ये तो क्लियर है। ये देखोगे तो मार्केट हर बार जो है लोअर लो और लोअर हाई बना रहा है, लेकिन जो शॉर्ट टर्म ट्रेंड है मार्केट का वो पॉजिटिव है, ये आप देख सकते हो। अब हमें क्या करना है दोस्तों, पहले हमें ये देखना पड़ेगा, देखो हमें रहना तो ट्रेंड के साथ ही है। तो शॉर्ट टर्म में अब जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा पॉजिटिव है, लेकिन हम देखेंगे पहले, ये देखिए ये ट्रेंड लाइन बनाएंगे यहां से, एक मिनट, ये आप देखेंगे, हम इसका हाई और लो मार्क करेंगे जो अभी रिसेंट है मार्केट का। तो थोड़ा सा इसको डार्क कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये इसने पहला लो बनाया, अब ये दूसरा रिसेंट लो बना के मार्केट यहाँ से घूमा है। तो ये मुझे थोड़ा सा कप की तरह भी लग रहा है, कप, कप और हैंडल पैटर्न की तरह। लेकिन अब हमें ये देखना पड़ेगा जो इसका रिसेंट हाई था, ये था हाई, मतलब हाई था ये चालीस हजार एक सौ बानवे, चालीस हजार एक सौ बानवे, और आज का जो क्लोजिंग है वो है चालीस हजार इकतीस, तो लगभग 200 पॉइंट। अब मंडे को तीन, सॉरी मंडे नहीं, फ्राइडे को, कल तो बंद है, फ्राइडे को तीन सिनारियो हो सकते हैं। या तो मार्केट गैप अप हो जाए, या तो गैप डाउन हो जाए, और या तो यहीं पे ही कहीं खुल जाए। अब अगर मार्केट गैप अप होता है और अगर वो चालीस हजार एक सौ बानवे, चालीस हजार दो सौ के आसपास खुलता है और खुलते ही अगर उसके अंदर सेलिंग आ जाती है, तो फिर ऐसा मेरा ऐसा मानना है कि मार्केट जो है वहां से प्रॉफिट बुकिंग आएगी। एक मिनट, ये जो है ये तो अभी रिसेंट हाई ये है। अगर मार्केट इस हाई के आसपास खुलता है और यहां से नीचे की तरफ को रिट्रेस होता है तो इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है थोड़ी सी, और ये फिर इसी रेंज में ही ट्रेड करेगा। और अगर मान लीजिए by chance market gap up होता है और चालीस हजार दो सौ के ऊपर ट्रेड करता है पंद्रह मिनट, सुबह के पंद्रह मिनट अगर चालीस हजार दो सौ के ऊपर ट्रेड करता है तो ये जो रैली है फिर ये प्योर बाय ट्रेंड मिलेगा और फिर इसके अंदर मार्केट में बाय करना चाहिए। कहां तक बाय करना चाहिए वो भी हम देखेंगे। ये आप देख सकते हो, ये इसका रेजिस्टेंस है मार्केट का, सॉरी एक ये है और एक और लेवल हम मार्क करेंगे, एक ये भी लेवल है यहाँ से कि मार्केट पहले कभी घूमा है, तो, तो ये आ गया। तो अगर मार्केट इसको निकालता है तो मेरा ऐसा मानना है कि फिर मार्केट जो है यहां तक, मतलब चालीस हजार दो सौ तक, सॉरी इकतालीस हजार दो सौ तक मार्केट जा सकता है। उसका एक और कारण भी है, उसका एक और कारण ये है कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा गैप डाउन है। एक मिनट, यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे एक गैप है चार्ट के अंदर, और जनरली आप देखोगे जब भी गैप रहता है, आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गैप था तो मार्केट आया और मार्केट ने इस गैप को फिल किया, फिर गिरा, जो भी हुआ वो बात अलग है। तो जब भी गैप रहता है और जब भी मार्केट बाय में आता है तो एक बार मार्केट उस गैप को फिल करता ही है। इस ये जो गैप है ये एक बार फिल होना चाहिए, और ये जो गैप है यहाँ पे आता है तो मार्केट आने वाले दिनों में दो चार दिन में हो सकता है एक बार यहां तक चला जाए, 41,200 तक मार्केट जा सकता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कल खुलते ही इसको बाय कर लेना है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि कल खुलते ही इसको बाय कर लेना है। इसका मतलब ये है कि कल हमें जब भी मार्केट खुलेगा तो अगर ये 40,200 के ऊपर ट्रेड करता है, लेवल मैं आपको बता देता हूं, सॉरी, 40,200 के जब भी ये 40,200 पे ट्रेड करेगा, 40,200 के ऊपर ट्रेड करेगा तो इसमें एक अच्छा बाइंग मोमेंटम आएगा। और अगर ये 40,200 को क्रॉस नहीं कर सकता, नहीं कर पाया तो इसमें एक बार फिर सेल का मोमेंटम आएगा और हो सकता है वो इस ट्रेंड लाइन की सपोर्ट ले, क्योंकि अब जो सपोर्ट है ना वो ये है, अब ये सपोर्ट का काम करेगी। जो पहले रेजिस्टेंस का काम कर रही थी लाइन, अब वो सपोर्ट का काम करेगी और 39,700 तक मार्केट दोबारा भी आ सकता है। इसके, इसके दो कारण हैं इसके यहां तक आने के। एक कारण ये है कि ये कप बना है तो कप का हैंडल बनना चाहिए, आपको पता होगा कप कैसा होता है। अगर, अगर ये सच में कप, कप और हैंडल का पैटर्न बना रहा है मार्केट, तो फ्रेंड्स जो कप होता है ना वो ऐसा होता है, ऐसा। तो ये जो हैंडल है ना इसका, वो हैंडल बनेगा और ये फिर से ऊपर जाएगा, एक ये हो सकता है। ऐसा उसी सिनारियो में होगा अगर ये 40,200 को क्रॉस नहीं करता है। अगर 40,200 को इसने क्रॉस कर दिया तो ये इसका स्विंग में नया हाई हो जाएगा और 40,200 के ऊपर मार्केट 15 मिनट आधा घंटा रुकना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक बार गया और 40,200 और वापस गिर गया और आप बोल दो 40,200 तो क्रॉस हो गया, ऐसा नहीं। यहाँ पे मार्केट आधा घंटा एक घंटा रेंज बनाए, मार्केट थोड़ा सा टाइम बिताए और उसके बाद में अगर ऊपर निकलता है तो फिर ये जो मार्केट है ये बाय का होगा और फिर आप इसके अंदर ये वाले टारगेट तक देख सकते हो।
मतलब लगभग इसमें आपको क्या करना है ना, आपको जल्दबाजी नहीं करनी है ट्रेड लेने की। चालीस हजार दो सौ के बाद में भी इकतालीस हजार दो सौ तीन सौ तक जाएगा और हजार पॉइंट होंगे आपके पास। पर आप इस 200 पॉइंट में अगर फंस गए ना तो ये वापस से सारे ही पैसे ले लेगा आपसे। मतलब ये हो सकता है यहाँ से ऐसे ऐसे रेंज बनाए और फिर यहाँ पे आके कहीं सपोर्ट ले और फिर निकले ये ऊपर, ऐसा भी हो सकता है। मतलब मान लो कि ऐसा होता है, एक हो सकता है मार्केट यहाँ पे आए ऐसे ऐसे ऐसे, यहाँ पे कहीं पे सपोर्ट ले और फिर ये निकल जाए ऊपर। तो इस, इस लाइन की सपोर्ट भी मार्केट ले सकता है। और ये भी हो सकता है कि यहाँ से निकले और सीधे निकल जाए ऊपर, पर उसके लिए आपको कंफर्मेशन जो मिलेगा वो चालीस हजार दो सौ के ऊपर ही मिलेगा। चालीस हजार दो सौ, दो सौ पचास के बीच में मार्केट आधा घंटा एक घंटा बिताए। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये जो है मेरा स्ट्रेटजी समझ आ गई होगी। अब फ्राइडे को आपको कैसे ट्रेड करना है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, अगर आप इनसे कुछ पैसा कमा रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।